आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आप फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से किसी भी सामान को ऑर्डर किया था और वह आपका ऑर्डर है वो आपके पास आ गया है, तो अपने ऑर्डर को आप return या फिर आप replacement कैसे करेंगे। जैसे मान लीजिए आपने कुछ भी सामान मंगाया था, आपने ख़रीदा था और वह सामान आपके घर पर आ गया है, आपको मिल गया है, लेकिन उसमें कुछ प्रॉब्लम है, जैसे कि आपका टूटा है, फाटा है, या कलर प्रॉब्लम है, या साइज प्रॉब्लम है, या कोई अदर प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप उसे return या एक्सचेंज करना चाहते हैं, तो कैसे आप करेंगे। जैसे मैंने अभी कुछ दिन पहले एक प्रोडक्ट मंगाया था और उसे हम रिप्लेस या return करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को ओपन करना है, लेकिन सबसे पहले उसे आप अपडेट कर लीजिएगा लेटेस्ट वर्जन में, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे आप फ्लिपकार्ट को ओपन करेंगे, कुछ ऐसे तरीके से आपका फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अकाउंट सेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज आएगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा ऑर्डर का विकल्प और आपको फिर ऑर्डर पर क्लिक करना है। ऑर्डर पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा और आपने जो भी सामान मंगाया होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर थोड़ा सा एक नीचे आएंगे तो यहाँ पर मैंने एक ये सामान मंगाया था, जैसा कि आपको दिख रहा होगा, और इस प्रोडक्ट को हमें return या एक्सचेंज करना है तो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने ऑर्डर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहले आप देख लीजिएगा कि इस इस ऑर्डर में आपको return ऑप्शन मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, क्योंकि किसी किसी ऑर्डर में आपको return करने का ऑप्शन नहीं होता है। तो अगर नहीं है तो आप उसे return नहीं कर पाएंगे और अगर है तो आप उसे return कर पाएंगे। लेकिन return करने का कितनी दिन का वैलिडेट है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे कि इस ऑर्डर को हम 10 अगस्त तक return कर सकते हैं। तो चलो हम return पर क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके प्रोडक्ट में क्या प्रॉब्लम है आपको यहाँ पर एक रीजन चूज करने के लिए बोला जाएगा। तो अपना एक रीजन चूज करिएगा, जो भी आपका रीजन हो। जैसे कि हम यहाँ पर कर लेते हैं अपना प्रोडक्ट, इस पर क्लिक करते हैं। आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर मिलेगा product is missing in the package, हाँ, उसके बाद इस ऑप्शन को चूज करेंगे। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि आपको कुछ चार अक्षर का एक कमेंट करना होगा, तो हम यहाँ पर कमेंट करते हैं माई प्रोडक्ट मिसिंग। तो यहाँ पर डालेंगे माई प्रोडक्ट यहाँ पर डाल देते हैं माई प्रोडक्ट मिसिंग और उसके बाद नीचे आपको बोला जाएगा कि आपको अपने प्रोडक्ट का एक फ़ोटो क्लिक करना है यहाँ पर और एक फ़ोटो क्लिक करना है यहाँ पर। जैसे कि बताया गया image with all contact receive visual, यानी कि सारे के सारे आपको अपने बॉक्स का फ़ोटो क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लेबल अटैच करके यहाँ पर पैकेजिंग का फ़ोटो क्लिक करना है। तो जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पर अपना कोई भी एक फ़ोटो अपलोड कर देते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, अलाउ करेंगे। अलाउ करने के बाद अपने गैलरी में जाएंगे और यहाँ से हम एक फ़ोटो ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर अपना अपना ही फ़ोटो ले लेते हैं, जैसे ये वाला, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना एक फ़ोटो क्लिक करके और यहाँ पर अपलोड करते हैं। यहाँ से मैं ले लेता हूँ अपना ये वाला। तो मैंने यहाँ पर दो फ़ोटो अपलोड कर दिया है दिखाने के लिए, सिर्फ आपको समझ में आ जाए। तो कुछ इस तरीके से आपको अपने प्रोडक्ट का फ़ोटो अपलोड करना होगा, वरना यहाँ पर कैंसिल या आप उसे return नहीं कर पाएंगे। हम यहाँ पर अपने कंटिन्यू बटन पर क्लिक करते हैं, लेकिन याद रहे कि अगर आपका प्रोडक्ट ओपन बॉक्स डिलीवरी है तो फिर आपका प्रोडक्ट return नहीं होगा या एक्सचेंज नहीं होगा, क्योंकि ओपन बॉक्स डिलीवरी में आपका जो डिलीवरी बॉय होता है वो आपको प्रोडक्ट ओपन करके ही दिखाता है, तभी आपको दिया जाता है, तो उसमें कोई भी संभावना नहीं होती है, क्योंकि अगर आपका ऑर्डर में कुछ प्रॉब्लम होगा तो वह तुरंत चला जाएगा वापस और आपको नया मिलेगा। अगर आपका ओपन बॉक्स डिलीवरी नहीं है तो फिर आपका हंड्रेड परसेंट return या एक्सचेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं। जैसे हम कंटिन्यू करेंगे हमारे सामने एक नया पेज आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि इस पर क्लिक करना है, उसके बाद कंटिन्यू, और देखते हैं कि हमारा return होगा या नहीं। तो हमारे सामने आ चुका है रिप्लेस करने का ऑप्शन, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर है replacement, यानी कि आपका ये वाला जो ऑर्डर होगा ये आपका रिप्लेस हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर बोला जाएगा एड्रेस, अगर आपका ये वाला एड्रेस है, अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं, अब आप दूसरी जगह पर अपने इस प्रोडक्ट को लेना चाहते हैं तो आप इसे चेंज कर सकते हैं। अगर आप अभी भी इसी एड्रेस पर रह रहे हैं तो आप इसे चेंज नहीं करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू, जैसे आप कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करने के बाद आपकी जो रिक्वेस्ट होगी वो आपकी पड़ जाएगी और आपका जो डिलीवरी बॉय होगा वो आपको दो से तीन दिन के अंदर आपके पास आ जाएगा, आपका प्रोडक्ट ले जाएगा और नेक्स्ट सेवन डेज के अंदर आपको प्रोडक्ट आपका replacement करके दे जाएगा। और अगर आपको return करने का ऑप्शन आता है तो आप यहाँ पर return पर क्लिक करेंगे, यानी कि रिफंड का, रिफंड पर क्लिक करेंगे तो आपका पैसा आपके बैंक में आ जाएगा, या फिर आपने कैश ऑन डिलीवरी दिया होगा तो बैंक जोड़ने का ऑप्शन आ जाएगा, वहां पर बैंक जोड़ेंगे और अपना पैसा अपने बैंक में ले लेंगे। तो कुछ इस तरीके से आप अपने प्रोडक्ट को यानी कि replacement या फिर आप अपना पैसा रिफंड ले सकते हैं, उसे आप return कर सकते हैं। हम यहाँ पर इसे return नहीं करेंगे क्योंकि हमारा जो प्रोडक्ट है वो पूरी तरीके से सुरक्षित है, हमारा कैश ऑन डिलीवरी था और मैंने इसे अपना ओपन बॉक्स डिलीवरी में मंगाया था, यानी कि ओपन करके हमने इसे देख भी लिया था डिलीवरी बॉय के सामने। तो कुछ इस तरीके से आप अपने ऑर्डर को return या replacement या आप रिफंड के लिए डाल सकते हैं, कोई भी आपको परेशानी नहीं मिलेगी। अगर आपको कोई भी परेशानी मिलती है तो आप एक कांटेक्ट कर सकते हैं कस्टमर केयर से, कैसे करना है उस पर मैंने पहले से ही एक वीडियो बनाया हुआ है कि फ्लिपकार्ट के कस्टमर से कांटेक्ट कैसे करें। सिर्फ एक ही तरीका उसमें मैंने बताया है और वो हंड्रेड वन परसेंट वर्किंग है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।